हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का bihar samachar में। आइए आज बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं।
हैं।
साथ ही अपनी तरफ से आप एक प्यारा लाइक इस वीडियो को जरूर कर दें और वीडियो के अंत में आपसे एक सवाल पूछा जाएगा जिसका जवाब आपको नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, बिहार सरकार के इस विभाग में बम्पर वैकेंसी, तीन हजार से अधिक युवाओं की होगी बहाली। जी हां, बिहार के युवाओं के लिए एक अच्छी खबर है।
ली।
राज्य सरकार के राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग में बम्पर वैकेंसी है। रिक्त पदों पर बिहार सरकार तीन हजार से अधिक युवाओं को बहाल करने जा रही है। अंचलों में डाटा एंट्री ऑपरेटर और अन्य तकनीकी कर्मियों की आवश्यकताओं को देखते हुए तीन हजार आठ सौ तिरासी पदों की स्वीकृति दी गई है। राजस्व एवं भूमि सुधार मंत्री रामसूरत राय ने कहा कि अमीन की कमी को दूर करने के लिए संविदा के आधार पर सृजित कुल पाँच सौ पचास पदों में से चार सौ छियासी अमीन का नियोजन कर नौ मार्च को प्रशिक्षण कार्य प्रारंभ कर दिया गया है। राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग में रिक्त पदों पर जिसे तत्काल बेल्ट्रॉन आउटसोर्सिंग से युवाओं को लिया जाए। इसके साथ ही बताया जा रहा है कि सिस्टम एनालिस्ट के एक पद, प्रोग्राम के पांच पद, डाटा एंट्री ऑपरेटर के ग्रेड सी के एक सौ उनचालीस पद और data entry operator grade A के सैंतीस सौ अड़तीस पद शामिल है।
जाएगा।
अगली बड़ी खबर, होली से पहले बिहार सरकार का बड़ा आदेश, गंदा गाना बजाने पर होगी कार्रवाई, सभी अधिकारियों को लिखा गया पत्र। समाज में अश्लीलता फैलाने वाले लोगों पर नकेल कसने के लिए बिहार सरकार की ओर से एक सकारात्मक पहल की शुरुआत की गई है। बिहार सरकार की ओर से अश्लील गाना पर रोक लगाने का आदेश जारी किया गया है। जो भी लोग ऐसा नहीं करेंगे उनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाएगी। नीतीश सरकार की ओर से तमाम बड़े प्रशासनिक और पुलिस अधिकारियों को पत्र लिखा गया है। साथ ही बिहार राज्य परिवहन विभाग के कमिश्नर की ओर से व्यावसायिक वाहनों में अश्लील गाना बजाने पर रोक लगाने की बात कही गई है। कमिश्नर ने अश्लील गाना बजाने वाले के विरुद्ध कड़ा रुख अख्तियार करते हुए अब वैसे वाहनों का परमिट रद्द करने का आदेश जिला परिवहन पदाधिकारी को दिया गया है। होली पर घर लौटने वालों के लिए अच्छी खबर, उनतीस स्पेशल ट्रेन चलेगी। जी हां, रंगों का त्योहार होली में घर आने जाने वाले लोगों के लिए रेलवे इस बार विशेष ट्रेन चलाएगी। पूर्व मध्य रेल के रास्ते विभिन्न स्टेशनों से खुलने व गुजरने वाले कुल उनतीस ट्रेनों का परिचालन होली स्पेशल के रूप में होगी। इसके लिए रेलवे द्वारा उनतीस ट्रेनों की सूची भेजी जा चुकी है। इन सूची में बेगूसराय स्टेशन के रास्ते एक भी ट्रेन चलाए जाने की सूचना अभी तक नहीं दी गई है। आपको बता दें कि इन ट्रेनों का परिचालन बाईस मार्च से लेकर अप डाउन में दस अप्रैल तक अलग अलग तिथियों में होगा, जिसमें Bhagalpur Lokmanya Tilak terminal special train, Asansol C S T Mumbai, Tatanagar Asansol, Asansol Gonda, Gorakhpur Asansol, Danapur Bhagalpur, Bhagalpur Muzaffarpur, Gaya Howrah, Kolkata Udaipur city, Sewri Howrah special train, Digha Asansol, Digha Malda town, Malda town Sundarban, Patna Malda town, Sitamarhi Kolkata और आसनसोल हल्दिया स्पेशल ट्रेन शामिल है। बिहार में प्रतिदिन औसतन इकतालीस कोरोना संक्रमित की हो रही है पहचान। जी हां, बिहार में प्रतिदिन औसतन इकतालीस कोरोना संक्रमित मरीजों की पहचान हो रही है। पिछले पाँच दिनों में राज्य में दो सौ पाँच संक्रमित की पहचान की गई है। नौ मार्च को चौवालीस, दस मार्च को पैंतालीस, ग्यारह मार्च को अट्ठाईस, बारह मार्च को अड़तीस और तेरह मार्च को पचास नए संक्रमित की पहचान हुई है। महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, पंजाब, दिल्ली व केरल सहित अन्य राज्यों में कोरोना संक्रमित की संख्या में बढ़ोतरी हो रही है। कोरोना पूरी तरह नियंत्रित है। दूसरी ओर होली को लेकर कोरोना के प्रति विभाग अलर्ट, अन्य राज्यों से आने वाले सभी लोगों की होगी कोविड उन्नीस टेस्ट। देश के कई राज्यों में बढ़ते कोरोना संक्रमण को देखते हुए विभाग पूरी तरह अलर्ट है। संक्रमण के खिलाफ देश भर में टीकाकरण अभियान की शुरुआत भी हो चुकी है, लेकिन कोरोना संक्रमण अभी टला नहीं है। होली के मद्देनजर विभाग अलर्ट मोड में आ गया है। दूसरों राज्यों में कोरोना संक्रमण के बढ़ते मामलों को देखते हुए विभाग ने कोविड टेस्टिंग की तेजी लाने का निर्देश दिया है। होली में दूसरे राज्यों से बिहार आने वाले लोगों पर विशेष नजर रखी जाएगी। सभी लोगों की कोरोना जांच की जाएगी। इसको लेकर सभी प्रभारी चिकित्सा पदाधिकारी व सभी पदाधिकारियों को आवश्यक दिशा निर्देश दिया गया है। सिविल सर्जन ने बताया कि होली में काफी संख्या में लोग दूसरे प्रदेश से अपने अपने घर आएंगे। ऐसे में संक्रमण बढ़ने की आशंका से इनकार नहीं, इसलिए कोरोना जांच में तेजी लाने का निर्देश दिया गया है। देश में बढ़ती महंगाई के खिलाफ जन अधिकार पार्टी की महिला परिषद ने दिया धरना, पप्पू यादव भी थे मौजूद। जी हां, पटना के गर्दनी बाग धरना स्थल पर बैठे जाप कार्यकर्ताओं ने सरकार पर कई गंभीर आरोप लगाए। इस मौके पर जाप के राष्ट्रीय अध्यक्ष पप्पू यादव भी मौजूद थे। पप्पू यादव ने कहा कि महंगाई के दिन पर दिन बढ़ती रही है, जिसे रोक पाने में सरकार विफल साबित हो रही है। पेट्रोल, डीजल, रसोई गैस, रेल किराया और रोज उपयोग में आने वाली वस्तुओं के दाम बढ़ जाने से आम लोगों की परेशानी बढ़ गई है, लेकिन केंद्र और राज्य सरकार महंगाई को नहीं रोक पा रही है। जन अधिकार पार्टी की महिला परिषद ने महंगाई के खिलाफ जो बिगुल फूका है वो आगे भी जारी रहेगा। पप्पू यादव ने कहा कि प्रखंड और पंचायत स्तर पर भी धरना देंगे और जरूरत पड़ी तो राजभवन मार्च निकालेंगे और बिहार बंद का भी आह्वान करेंगे।
बिहार में मुखिया चुनाव पर संकट बरकरार, निर्वाचन आयोग का बड़ा टेंशन। जी हां, बिहार में पंचायत चुनाव को लेकर तैयारियां जोरों पर है। मुखिया, सरपंच, जिला परिषद और पंचायत समिति सदस्य समेत छह पदों के लिए एक साथ चुनाव होने वाला है। लेकिन भारत निर्वाचन आयोग और राज्य निर्वाचन आयोग की लड़ाई में बिहार का पंचायत चुनाव फंस गया है, जिसके कारण चुनाव से पहले राज्य निर्वाचन आयोग का टेंशन बढ़ गया है। अब तक पंचायत चुनाव की तारीखों का ऐलान नहीं हो पाया है, जिसके लिए सबसे बड़ी वजह बताई जा रही है ई वी एम की अनुपलब्धता। सोमवार को राज्य निर्वाचन आयोग को हाईकोर्ट से झटका लगा है। बिहार पंचायत चुनाव में ई वी एम मशीन की अनुपलब्धता मामले में पटना हाईकोर्ट ने अगले महीने छह अप्रैल तक सुनवाई टाल दी है। बाढ़ को नहीं मिलेगा जिले का दर्जा, विधानसभा में सरकार ने कर दिया साफ। जी हां, पटना जिला में शामिल बाढ़ को लंबे अरसे से जिले का दर्जा दिए जाने की मांग उठती रही है। कल एक बार फिर इस मामले को बाढ़ के विधायक ज्ञानेंद्र सिंह ज्ञानू ने विधानसभा में उठाया। बीजेपी विधायक ने सरकार से सवाल पूछा कि आखिर बाढ़ को जिले का दर्जा कब दिया जाएगा। बीजेपी विधायक के सवाल पर सरकार ने जो जवाब दिया है उससे स्पष्ट हो गया है कि फिलहाल बाढ़ को जिला नहीं बनाया जा रहा है। सरकार की तरफ से जवाब देते हुए प्रभारी मंत्री विजेंद्र यादव ने कहा कि फिलहाल बाढ़ को जिला बनाने का कोई प्रस्ताव नहीं है। इकतीस मार्च तक इस तरह के किसी प्रस्ताव पर चर्चा नहीं हो सकती है। इसके बाद बीजेपी विधायक ने सरकार से जानना चाहा कि क्या अगले वित्तीय वर्ष में बाढ़ को जिला बना दिया जाएगा। इस सवाल के जवाब में भी सरकार ने कुछ स्पष्ट तौर पर नहीं कहा। मंत्री विजेंद्र यादव ने कहा कि अगले वित्तीय वर्ष में क्या होगा और क्या नहीं, इसके लिए माननीय सदस्य को फिर से सवाल लाना होगा। सरकार का रवैया बाढ़ को जिला बनाए जाने के सवाल पर ऐसे था जैसे मानो उस पर कोई स्पष्ट आश्वासन नहीं देना चाहती है। कैसे कैसे मंत्री बन जाते हैं तेजस्वी के इतना कहते ही विधानसभा में बवाल, बीजेपी गरमाई, विपक्ष का वॉकआउट। जी हां, बिहार विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव के पहले सवाल ने ही भूचाल ला दिया। दरअसल तेजस्वी के पहले सवाल पर सरकार ने जो जवाब दिया उससे नेता प्रतिपक्ष संतुष्ट नहीं हुए। वह बार बार पूरक पूछ रहे थे और इसी को लेकर उनकी सत्ता पक्ष के लोगों से बहस हो गई। फिर तेजस्वी यादव ने सदन में कह दिया कि कैसे कैसे लोग मंत्री बन जाते हैं। तेजस्वी यादव की टिप्पणी सत्ता पक्ष में बैठे विधायक और मंत्रियों को रास नहीं आई और बवाल खड़ा हो गया। दरअसल शोर शराबे के बीच एक तेजस्वी यादव पूरक सवाल पूछ रहे थे। आवाज इतनी ज्यादा थी कि मंत्री प्रमोद कुमार सवाल नहीं सुन पा रहे थे। फिर तेजस्वी यादव ने उन्हें हेडफोन लगाने के लिए कहा, लेकिन जब प्रमोद कुमार समझ नहीं पाए तो उन्होंने कह दिया कि कैसे कैसे लोग मंत्री बन जाते हैं।
सदन में तेजस्वी यादव ने पूछा पहला सवाल, बंद चीनी मिलों का कबाड़ बेच करोड़ों का हुआ खेल। बिहार विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने बजट सत्र के दौरान कल पहला सवाल पूछा। इसके पहले भी प्रश्नोत्तर काल में तेजस्वी यादव का सवाल आया था, लेकिन उस दिन वह सदन में मौजूद नहीं थे। कल तेजस्वी यादव का सवाल बिहार में बंद पड़े चीनी मिलों से जुड़ा हुआ था। तेजस्वी यादव ने पूछा कि बिहार में बंद पड़े चीनी मिलों का परिसंपत्तियों को बेचकर कितनी राशि हासिल की गई। बंद पड़े चीनी मिलों को चालू करने के लिए निजी निवेशकों को लाया गया और उन्होंने स्क्रैप बेच डाला। तेजस्वी यादव ने समस्तीपुर चीनी मिल का मामला उठाते हुए कहा कि यहां बीस करोड़ का कबाड़ बेचा गया और नौ करोड़ ही वसूल किए जा सके हैं। कबाड़ बेचकर दो बंद बड़ी शुगर मिलों को और बर्बाद किया जा रहा है। तेजस्वी यादव के सवाल पर गन्ना उद्योग मंत्री प्रमोद कुमार ने जवाब देते हुए कहा कि बिल्डिंग की पूरी प्रक्रिया पारदर्शी तरीके से की गई है। बिहार विधानसभा अध्यक्ष विजय कुमार सिन्हा ने भी मामले पर गंभीरता दिखाते हुए कहा कि अगर कोई अधिकारी सरकार की तरफ से ऐसा जवाब देकर सदन को बरगलाना चाहता है तो उसके ऊपर कड़ी कार्रवाई भी होनी चाहिए। विधानसभा अध्यक्ष ने कहा कि सदन में सदस्यों की तरफ से पूछे गए सवालों का सही सही जवाब आना बेहद जरूरी है। तेजस्वी यादव ने कहा कि जिन शुगर मिलों को स्थानांतरित किया गया है उसका पूरा डिटेल सरकार उपलब्ध कराए। कैश क्रेडिट घोटाले का मामला विधानसभा में उठा, विपक्ष ने सी बी आई जांच कराने की रखी मांग। जी हां, बिहारों में किसानों से धान और गेहूं खरीद के लिए टैक्सों और व्यापार मंडलों को दिए गए कैश क्रेडिट के घोटाले का मामला कल बिहार विधानसभा में उठा। बिहार विधानसभा में प्रश्नोत्तर काल के दौरान आर जे डी विधायक ललित यादव ने इस मामले पर सरकार से जवाब मांगा। सरकार से पूछा कि आठ साल बाद भी कैश क्रेडिट घोटाले के दोषियों के ऊपर क्या कार्रवाई हुई और फिर इसका जवाब मांगा। सरकार की तरफ से सदन में बताया गया कि कैश क्रेडिट घोटाले से जुड़े मामले में पुलिस की तरफ से कई मामलों में जांच प्रतिवेदन आ चुकी है। दोषियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई भी जारी है। प्रभारी मंत्री विजेंद्र यादव ने कहा कि इस मामले में कई आरोपी जमानत पर बाहर हुए हैं। अगली बड़ी खबर, स्वास्थ्य विभाग का बड़ा फैसला, बिना मैसेज भी टीका का दूसरा डोज। जी हां, बिहार में कोरोना टीकाकरण अभियान के दौरान मोबाइल पर मैसेज नहीं मिलने के बावजूद भी कोरोना टीका का दूसरा डोज मिलेगा। स्वास्थ्य विभाग ने पहले डोज के बाद दूसरे डोज लेने के लिए मोबाइल मैसेज मिलने की बाध्यता को समाप्त कर दिया है। अगली बड़ी खबर, कोरोना के बढ़ते मामले को लेकर एक्शन में पीएम मोदी, मुख्यमंत्री के साथ सत्रह मार्च को करेंगे बैठक। जी हां, देश में कोरोना वायरस के बढ़ते मामले और वैक्सीनेशन के मुद्दे पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सत्रह मार्च को एक बार फिर सभी राज्यों के मुख्यमंत्री के साथ बैठक करेंगे। जानकारी के मुताबिक इस दौरान पीएम मोदी कोरोना वायरस के बढ़ते संक्रमण और वैक्सीनेशन पर जोर देने के बातों को लेकर चर्चा करेंगे। साथ ही प्रधानमंत्री बैठक के दौरान मुख्यमंत्रियों से कोरोना के खिलाफ अब तक की लड़ाई और वैक्सीनेशन अभियान पर फीडबैक भी लेंगे।
अगली बड़ी खबर, मद्रास हाईकोर्ट ने ऑफिस असिस्टेंट, चौबदार, cook, waterman, room boy, watchman, book restaurant व लाइब्रेरी अटेंडेंट के पदों पर कुल तीन सौ सड़सठ वैकेंसी निकाली है। इच्छुक उम्मीदवार M H C dot T N dot government dot in पर जाकर इक्कीस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस तक आवेदन कर सकते हैं। चालान के जरिए फीस जमा करने की अंतिम तिथि तेईस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस तक है। आपको बता दें कि इसके लिए शैक्षणिक योग्यता आठवीं कक्षा पास है। ऑफिसर असिस्टेंट पद के लिए L M V driving licence, cooking में अनुभव, हाउस कीपिंग में अनुभव वालों को वरीयता मिलेगी। और अंत की बड़ी खबर, टीम इंडिया के तेज गेंदबाज जसप्रीत बुमराह शादी के बंधन में बंध चुके हैं। उन्होंने गोवा में टीवी प्रेजेंटर संजना गणेशन के साथ सात फेरे लिए हैं। बुमराह और संजना ने अपने रिश्तेदारों और करीबी दोस्तों के बीच शादी की है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अट्ठाईस साल की संजना गणेशन एक क्रिकेटर एंकर है। कई टूर्नामेंट में उन्होंने हिस्सा भी ली है, खासकर वो I P L में सक्रिय रही है। इसके अलावा संजना गणेशन ने साल दो हज़ार तेरह में फेमिना गॉर्जियस का खिताब भी जीता था। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि भीम बांध वन्य जीव अभयारण्य बिहार के किस जिले में स्थित है? इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।